आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए ब्रत में खाय जाने वले साबू दाने की एकदम नई और यूनिक रेसिपी इसे हम बहुत ही कम मेहनत के साथ बनाएंगे साबू दाना थाली भीट पटाफट बनने वाली ये रेसिपी है तो आप भी इस लो रातरी में इस रेस को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा तो चलिए हम बनाते हैं साबू दाना की थाली भी बहुत ही आसान तरीके से यहां पर मैंने उबले हुए दो आलू ले लिए हैं तो सबसे पहले हम आलू को अच्छे से क्रश कर लेंगे मैं इसे बड़े वाले से क् गठानी रही अगर आप इसे हाँ से मैस करेंगे तो थोड़ा सा इसमें गठाना जाएंगे इस तरह से आप इसे क्रश कर लेजेगा जिससे बहुत ही अच्छे से हमारे चो आलू है वह मैस हो जाएंगे यहां पर मैंने दोना लू को अच्छे से मैस करके लिए हैं अगर अच्छे से पाने से हुआ है उसके बाद मैं इसे पांस अच्या जंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ी थी अब हम जो आलू को मैस करके रखे हैं ना उसके ऊपर हम साबूदाना को एड़ करेंगी यह बहुत ही जादा अच्छे से मेरे साबूदाना भीगे हैं हमारे थालिया पिट में बहुत जादा अच्छा है तो आप इसे बिल्कुल भी इसके प्रही कीज़ेगा इसके साथ ही हम इसमें थोड़ा सा सवाथ की अनुसर सेंधा नमक डालेंगी यहां पर मैं व्रत के लिए बनारी तो मैंने यहां पर सेंधा नमक डाला है अगर आप तीखा बनाने के लिए एक छोट अच्छे मसलाइवर्स का पाउड़ा डाले है अब हम इसे हाथों के सायता अच्छे से मैस करेंगी अच्छे से हम इसे दबाते जाएंगे और इसे बिल्कूल एक डूकी तरह बाइंट करते जाएंगी अगर आपे आलू आपका कम रहेगा तो यह अच्छे से बाइंट नहीं होगा और जब हम थाली पीड बनाएंगे तो यह पटने लगेगा इसी तरह से एक बड़े से बरतन में ही आप इसे अच्छे से मैस करिएगा जिससे के बिल्कूल यह प्रॉब्लम नहीं होगी और यह बहुत ही जल्दी एक डो के फॉर्म में कनवर्ट हो जाएगा तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं कि हमारा साबुदाना आलू के सांद कापी अच्छे से मैस हो चुका है विल्कूल इसी तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद दस मेल के लिए रेश्ट करने के लिए छोग देंगे अब हम थाली पीड बानाना शुरू कहते हैं इसके लिए मैंने नीचे में थाली रख दिया है यहाँ पे अब कोई सा भी फ्लेट सर्फेस का वर्तन रख सकते हैं उसके उपर मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक के पॉलेथिन लिए है जिसे अच्छे से ग्रिख कर लिया है अब हम हाँ से थोड़ा सा घी अच्छे से ग्रिख करेंगे जिससे के हमारा हाँ बिल्कुल भी नहीं इस्टिकी होगा और थोड़ा सा पोर्शन हम साबू दाना कर जो मेक्षर बना करके रखा है वो हाथ में लेंगे और इसकी अच्छी बड़ी एक लूई बना करके रेडी कर लेंगे यहाँ पर दिख सकते हैं कि जैसे हम चपाती बनाते समय एक लोई तेयार करते हैं बिल्कुल उसी तरह से लोई बनाएंगे बस यह जो हमारा बड़ा जैसे बन करके त्यार हो बना है इसको आप डारेक्ट टेल में गी में फ्राइकर के साबू दाना का बड़ा भी बना सकते इसके उपर मैंने थोड़ा सा वापस से गियाड कि किये हैं इसके ऊपर वापस से एक वॉलिधिन लेंगे जिसके बाद हम एक फ्रैट सबसकर बरते हैं मैंने इसका फ्लैट एक दम सर्फस हैं बिल्कुल इसी तरह से दबाएंगे और थोड़ा सा उपर से हामें इसे पीट थाली पीड नाम है ना तो थोड़ा समय से पीटेंगे, जिसे हमारा जो ये थाली पीड बन रहा न बिल्कुल अच्छे से एक राउंड सेप में बिल्कुल चपाती की तरह। तेयार हो जाएगा लगाता है। जब आप नौ दिन का पास्ट रखते हैं तो यह रेसिप आपके लिए कितना ज़्यादा ज़्यूरी हो जाएगी कि बहुत ही कम मैंनत के साथ एक दम ज़्यादा स्वादस्ट हमारी थाली पीट बन करके त्यार होती है तो इसे कुक करने के लिए मैंने एक नौन स्टिक का पहन लिया है उसके बाद मैंने इसमें अच्छे से घी स्प्रैट कर लिया है अब हम हमारे जो धाली पीट है इसमें ट्रांसफर करेंगे बहुत ही आसानी से हमारी धाली पीट को इसमें हम ट्रांसफर कर सकते हैं हम देह सकते हैं कि हमारे युदाली पी्ट बिलकुल रोटी क्येसे गौल बन करके तयार हूं है बिलकुल भी ये जैट से नहीं तोटी है तो बस इसी तार स whole से मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इसी कुक करना है इसे हमें जल्दी जल्दी नहीं पर लटना है नहीं तो यह तूट जाएंगे वाश में तक एक सेट सामें से अच्छे से कुप कर लेंगे अब हम थोड़ा सगी इस प्लेट करेंगे थाली पीठी के उपर में क्योंकि अब हम इसे पलटने देखें बहुत ही असानी से साइट को छोड़ चुक है लेकिन हम इसे ऐसे नहीं पर टेंगे हम इसे एक प्रेट में ट्रांसफर जारेंगे उसके बाद हम इसे पलट देंगे यह देखें इस तरह से अदर आप यह रेसेपी बनाते हैं तो स्वाद जो है थाली पीठ का बहुत हुए अच्छे से इसे पांच मेंड के लिए और को कर लेंगे हाई फ्लेम में अगर आप पकाएंगे तो उपर से कोको जाएगा लेकिन अंदर से बिल्कुल भी कच्छा रह जाएगा तो यहां पर जो हमारी धाली पीठ है बहुत अच्छे से पक के रेडियो चुकी है आप यहां पर नमक लिए है यहां पर हमारी थाली फीडियों के साथ इंजाय करने के लिए हरी जटनी बन करके तयार है यहां पर मैं इस एक कटोरी में ट्रांसफर कर लूँगी और बची हुए जो जटनी है उसे हम प्रिज में एर डिल कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं जब भी आप कोई भी ब्रेकवाज स्टेया स्नेक बनाएंगे तो आप इसे इंज्वा कर सकते हैं एकदम ज्यादा स्वाधिस्टे बनके चटनी त्यार होती है अब हम इसके उपर थोड़ा सा नीबू करस डाल देंगे नीबू करस आप तरवी डाले जब आपको चटनी इं स्टेयों हैं हैं यहाँ पर हमारी धाले पर बलकुल खाने के लिए रैडी है मैंने इसे रहात दे और हरी मिर्ष की पटी ये साथ उसके साथ यहां पर मैंने दो हरी मिर्ज को फ्राइ कर लिया था सर्व किया है आप भी इस नवरात्री में या कोई भी वबत में इस रेसिपी को बना करके इंजुई करिएगा अगर रेसिपी अच्छी लगती तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर चैनल पर आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजिएगा जैसे कि आपको मेरी हर रेसिपी का नोटिफिकेशन मिल जाएगा जल्दे मिलते हैं अपने एक नही रेसिपी के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा थैंक्यू फो वाचिंग